Hello bakers, Punam's cooking and baking में आप सबका स्वागत है। तो आज मैं बना रही हूँ हाफ़ के जी का vanilla cake. इसके लिए मैंने 200 ग्राम प्रीमिक्स लिया था, इसे 6 इंच के केक टिन में बेक कर लिया और इसे थ्री लेयर्स में कट करके क्रम कोट करके मैंने रख दिया था। अब देखिए इसकी मैं फाइनल लेयरिंग कर रही हूँ। तो दोस्तों ये केक ना मुझे सुबह के आठ बजे देना था, तो अभी खैर मेरे पास समय था क्योंकि ये ऑर्डर ना शाम को आया था। ये ऑर्डर ना कुछ बच्चों ने दिया था अपने टीचर के बर्थडे के लिए। सब बच्चों ने ना कॉन्ट्री किए थे पैसे, और सच में बहुत अच्छी बात है ना, कुछ बच्चों ने किए थे, सारे बच्चों ने नहीं किए थे। छः से सात बच्चों ने अपने टीचर्स के लिए उनको ट्यूशन में सरप्राइज़ देने के लिए। तो उन्हें ना स्पेशल केक चाहिए था ब्लू और वाइट थीम में। उन्हें ना एक बाइक भी चाहिए था, तो मैंने सोचा ना मैं बाइक रख दूँगी। बच्चे सोच रहे थे कि वो एक बाइक का इंतज़ाम कर देंगे, बट ना उन लोग का बाद में मूड चेंज हो गया तो उन्होंने उसके लिए मना कर दिया। तो देखिए ये मैंने crumb coating sorry final coating कर लिया। अब इसे स्क्रैपर से अच्छे से एक सार कर लेती हूँ। बट दोस्तों ये केक बनाते बनाते ना मेरे साथ एक गड़बड़ी हो गई और ये मेरे साथ ना पहली बार हुआ। एक आध बार जब स्टार्टिंग में मैंने स्टार्ट किया था काम ना तब ये हुआ था, बट अभी और इसे मैंने कैसे फिक्स किया, कैसे सही किया, तो इसके लिए आप बने रहिए। तो देखिए मैंने ब्लू कलर ले लिया था, उसमें ना एक बूंद ना ग्रीन मिला दिया था ताकि एक्वा सा मतलब जो होता है ना कलर आ जाए, लुक वाइज काफ़ी बढ़िया लग रहा था ये। तो मैंने स्पून से इसे अच्छे से स्प्रेड कर दिया नीचे की तरफ, क्योंकि मुझे थोड़े ना आधे वाइट और आधे ब्लू मतलब शेडेड चाहिए था। अब इसे मैं एक सार कर लेती हूँ। और देखिए प्रॉब्लम यही हो गई दोस्तों, जब मैंने इसे कॉम से किया ना तो क्रीम काफ़ी सूख चुका था। फिर दोबारा मैंने किया तो अभी आप देख पा रहे होंगे मतलब बहुत ना प्रॉब्लम ये हुई थी कि क्रीम बहुत ज़्यादा मैंने ना टाइट फेंट दिया था, बहुत हार्ड हो गई थी। गर्मी है, पिघल भी रहा है करके इस चक्कर में मैंने उसे बहुत हार्ड कर दिया था। फिर मैं क्या करती, मैंने सारी क्रीम केक से निकाली और उसे ना सॉफ्ट सा जैसे परफेक्ट जैसे क्रीम फेंटते वैसे हार्ड से कम किया, ठीक है। उसके बाद जब मैंने लगाया तो अच्छे से ये हो गई। देखिए तो कभी-कभी ऐसी गड़बड़ी हम होम बेकर्स के साथ हो जाती है, बट ना घबराना नहीं है दोस्तों, उसका कोई ना कोई ना सॉल्यूशन निकल ही आता है। तो जब मैंने निकाल कर करी तो काफ़ी अच्छा ये हो गया। और एक बार से ना ये थोड़ा ब्लू कलर हो गया, क्योंकि मैंने ब्लू कलर और एक दो बूंद डाली ना तो कलर चेंज हो गया। तो बस मैं इसे क्लीन कर लेती हूँ।
और जो मेरा स्क्रैपर है ना, उसमें ऐसे ही पैटर्न बने हुए हैं, मतलब कहीं पे लाइनिंग दिख रही है, कहीं पे इवन सा, तो वो स्क्रैपर से है। तो मैंने सोचा मैं कॉम नहीं करूँगी, मैं ऐसे ही छोड़ दूँगी इसे, क्योंकि ना ये जो गड़बड़ी हुई ना उसके चक्कर में मैंने दूसरे दो बार तो वो किया गड़बड़ वाला क्रीम से काम, बट ये थर्ड बार कर रही हूँ तो सही बन रहे। तो बहुत लेट हो चुका था, कभी-कभी गड़बड़ी हो जाती है ना तो थोड़ा हमें टाइम ज़्यादा लग जाता है। तो मैंने सोचा चलिए मैं ऐसे ही कर देती हूँ। काफ़ी सुंदर सा पैटर्न भी दिख रहा है, कैमरे में पता नहीं दिख रहा है कि नहीं, बट रियल में काफ़ी बढ़िया से लाइनिंग इवन लाइनिंग ऐसे बन चुके थे। अब लास्ट में मैंने यहाँ पे ना कुछ स्प्रिंकल डाल दिए वाइट वाले छोटे बड़े जो मेरे पास थे, जो बच्चों ने डिज़ाइन पसंद किया था वो ऐसा ही था। देखिए दोस्तों, अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दिया करो। और मैंने लास्ट में देखिए अभी मैंने सिल्वर स्प्रे डाल दिया, जो मुझे सच में बहुत पसंद है। इसे करने से ना केक में बहुत अच्छी सी साइन आ जाती है, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। अब देखिए हैप्पी बर्थडे का एक मैंने टैग लगा दिया। कितना सिंपल सोबर और क्या बढ़िया सा लुक लग रहा है केक का। धन्यवाद।